एक बार एक बहुत बड़ी कंपनी के एचआर मैनेजर्स ने एक इंटरव्यू पैनल क्रिएट किया। इस पैनल ने कुछ प्रोफेशनल को सिलेक्ट किया, जैसे कि doctor, lawyers, chartered accountant, architect. फिर इन सब लोगों को एक मीटिंग में बुलाया। उन सबसे एक कॉमन सवाल किया गया। उस इंटरव्यू पैनल ने सबसे एक एक करके एक ही सवाल पूछा कि सर, आप बीएमडब्ल्यू कब तक खरीद लेंगे? सभी ने अपनी इनकम के हिसाब से जवाब दिया। डॉक्टर ने कहा, मुझे छह से आठ महीने लग जाएंगे। सीए ने कहा, मुझे एक साल लग जाएगा। आर्किटेक्ट ने कहा, मुझे दो साल लग जाएंगे। सबने अपनी अपनी इनकम के हिसाब से टाइम स्पैन बताया कि वह बीएमडब्ल्यू कब तक खरीद पाएंगे। यह था उनका Mindset. वहीं सेम इंटरव्यू पैनल हमारे महान इंडस्ट्रियलिस्ट श्री रतन टाटा जी के घर पर पहुंच गया। उनसे भी वही सवाल किया गया, सर, आप बीएमडब्ल्यू कब तक खरीद लेंगे? तब रतन टाटा जी ने कहा कि कम से कम पाँच से छह साल लगेंगे। ये सुनकर इंटरव्यू पैनल बहुत शॉक्ड हुआ। उन्होंने रतन जी से सवाल किया, सर, आप इतने अमीर व्यक्ति हैं, इतने सक्सेसफुल पर्सन हैं, आपके पास इतनी वेल्थ है, आपको फिर भी पाँच से छह साल बीएमडब्ल्यू खरीदने के लिए लगेंगे। रतन टाटा जी ने जवाब दिया कि बीएमडब्ल्यू इतनी छोटी भी कंपनी नहीं है कि मैं उसे चार से पांच महीने में खरीद सकूं। तो यह उनका Mindset है। बीएमडब्ल्यू का नाम सुनकर उन सारे प्रोफेशनल ने गाड़ी खरीदने की बात सोची। वही रतन टाटा जी ने कंपनी खरीदने की बात सोची। तो इसको ही Mindset कहते हैं। इससे पहले कि आप समरी में खो जाए, मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ दिव्या भारती और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल hindibookslearnig। आपको हमारा समरी कैसा लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए करते हैं समरी को सीधे स्टार्ट। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Mindset Book Summary के बारे में। Mindset बुक, यह बुक एक फिक्स्ड Mindset वाले लोगों और एक ग्रोथ Mindset वाले लोगों के बीच के डिफरेंस को डिस्कस करती है। हमारे Mindset दो सिचुएशन ऑफ फेलियर से निपटने के साथ साथ खुद से निपटने और इम्प्रूव करने में हमारी इच्छा को तय करते हैं। ये बुक डेमोन्स्ट्रेट करती है कि हम अपने Mindset को बदलकर अपने गोल्स को हासिल कर सकते हैं। हमारा Mindset इस बात को शेप देता है कि क्या हम बिलीव करते हैं, क्या हम सीख सकते हैं और चेंज कर सकते हैं, क्या ग्रोथ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। हमारा Mindset इस बात को शेप देता है हम क्या बिलीव करते हैं, हम क्या सीख सकते हैं, हम क्या चेंज कर सकते हैं, हम क्या ग्रो कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं। चलिए इन पॉइंट्स को डिटेल्स में समझते हैं। इंपॉर्टेंस ऑफ Mindset. आपके स्कूल के शेप से लेकर आपके फुट के शेप तक आपके बॉडी की फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स शुरुआत से ही कम या ज़्यादा प्रीडिटर्मिन होती है। बेशक आप प्लास्टिक सर्जरी करवा सकते हैं या किसी बोन को हटवा सकते हैं, लेकिन हम ह्यूमन बीइंग का नॉर्मली हमारे बॉडी के फीचर्स पर बहुत कम कंट्रोल होता है। लेकिन इंटेलेक्चुअल और फिजिकल एबिलिटी के बारे में क्या?
जैसे कि बास्केटबॉल खेलना, ड्राइंग करना, मैथ की प्रॉब्लम को सॉल्व करना। क्या यह जेनेटिक हैं या सीखे हुए हैं? आज ज़्यादातर साइंटिस्ट इस बात से अग्री करते हैं कि अगर आप एक कॉन्सर्ट में वायलिन बजाने वाले बनना चाहते हैं तो आपको न सिर्फ एक म्यूजिकल मेंटालिटी रखने की ज़रूरत है, बल्कि प्रैक्टिस के लिए अपने जीवन के कई साल देने होंगे। हमारे Mindset का एक इंपॉर्टेंट रोल ये होता है कि हम खुद को और दूसरों को कैसे देखते हैं। हमारा Mindset किसी चीज़ को सोचने, समझने और करने में हमारे बिलीफ्स को शेप देता है। ये दोनों एक्सट्रीम फॉर्म्स एक फिक्स्ड वर्सेस ग्रोथ Mindset के कॉन्सेप्ट का बेस बनती है। Difference between fixed and growth mindset. एक फिक्स्ड Mindset वाले लोग मानते हैं कि वह नेचुरली कुछ ही चीज़ों को करने के लिए पैदा हुए हैं, लेकिन बाकी की चीज़ें उनके बस की बात नहीं है। जबकि एक ग्रोथ Mindset वाले लोग मानते हैं कि अगर वह हार्ड ट्राई करते हैं तो वह किसी भी चीज़ को कर सकते हैं, बस ट्राई करने की देरी है, जोर लगाने की देरी है। इस ग्रुप के लोग अपनी पूरी लाइफ बढ़ते रहते हैं, बिना रिजर्वेशन के और बिना किसी रिलेशनशिप में उलझे। वे नई स्किल हासिल करते रहते हैं। उनके लिए अपने सभी एस्पेक्ट में लाइफ कॉन्स्टेंटली चेंजिंग पोजीशन में होती है। इसके ऑपोजिट एक फिक्स्ड Mindset वाले लोग अक्सर अपनी ब्लैक एंड व्हाइट सोच से अपनी ग्रोथ में रुकावट डालते हैं। अगर वह किसी चीज में फेल होते हैं तो वह अपने सर को मिट्टी में छुपा लेते हैं या दूसरों को दोष करते हैं। वे खुद से अपने रिलेशन में काम करने के बजाय अपने रिलेशनशिप में फॉरएवर लव की एक्सपेक्टेशन करते हैं। अगर आपको भी audiobook सुनने में मजा आता है तो आपके लिए एक बहुत ही बेस्ट ऐप है, जहां पर आप ढेर सारी audiobook सुन सकते हैं पूरी सीरीज के साथ। तो इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं समरी पर। फिक्स्ड Mindset वालों के लिए एक व्यक्ति की एबिलिटी फिक्स्ड होती है। फिक्स्ड Mindset वाले लोग मानते हैं कि टैलेंट ही महान है। उनके विचार में एक व्यक्ति की एबिलिटी बदली नहीं जा सकती। एक व्यक्ति स्वभाव से टैलेंटेड या मूर्ख होता है, वह वैसा ही रह जाता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता। बड़ी कंपनियां जैसे एनरॉन और मैकिन्से, जिनके एचआर डिपार्टमेंट जो बहुत सारे रुपए इन्वेस्ट करते हैं यूनिवर्सिटी के सो कॉल्ड नेचुरल्स तक पहुंचाने में, ये सब इसी प्रकार की सोच रखते हैं। कंपनी अपने एम्प्लॉयीज की अच्छी एबिलिटी से उनके परफॉर्मेंस में ग्रोथ की उम्मीद करते हैं, मगर क्योंकि ये एम्प्लॉयी बहुत टैलेंटेड होते हैं, इन्हें कुछ नया नहीं सिखाया जाता। रिजल्ट के तौर पर उनके अधिकारी उनकी लगातार जांच करते हैं। काम में कमी होने पर यह सोचते हैं कि क्या उनके टैलेंट में कमी है जो वह यह काम पूरा नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी फिक्स्ड सोच रखने वाले लोग सोचते हैं एम्प्लॉई जो पहले दिन अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, वह आगे भी नहीं कर पाएंगे, इसलिए उन्हें छोड़ना बेहतर है। फिक्स्ड सोच वाले यह मानते हैं कि केवल वही चीजें कर सकते हैं जिसके लिए उन्हें चुना गया है। प्रैक्टिस से कुछ नया नहीं होने वाला। अब क्योंकि वह खुद को और दूसरों को जज करने में तेजी दिखाते हैं, इसलिए वे सोचते हैं दूसरे भी उनके बारे में यही सोच रखते हैं, इसलिए वह खुद को साबित करने में लगे रहते हैं। उनका मानना है कि उनकी एक गलती उनको जीवन भर मूर्ख बना सकती है। अपने ईगो के लिए वह दूसरे की सहमति चाहते हैं ताकि वह उन्हें बता सकें कि वह कितने टैलेंटेड है। तरक्की और विकास ग्रोथ माइंडसेट वालों में ही संभव है। जब ग्रोथ माइंडसेट वाले बच्चों को स्कूल में मैथ्स की कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने को दी जाती है तो वे उसे एक चैलेंज के रूप में स्वीकार करते हैं, उसे वैसे ही सॉल्व करते हैं जैसे कि अपने घर में कर रहे हो। वह यह समझते हैं कि जितनी प्रॉब्लम को वह सॉल्व करेंगे उतना ही वह सीखेंगे। ग्रोथ माइंडसेट वाले बच्चों के लिए जिंदगी आसमान की ऊंचाइयों पर होती है। उनकी क्षमताओं का अंदाज लगाना मुश्किल है। हालांकि उनके अच्छे ग्रेड उनकी क्षमता बताते हैं, लेकिन इन बच्चों का मानना है कि वे अपने कार्य, लगन और परिश्रम से बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। वह अधिक ग्रेड या हाईएस्ट मार्क्स पाने में इंटरेस्टेड नहीं होते, न ही वह दूसरे स्टूडेंट से बेहतर बनना चाहते हैं, बल्कि उन्हें इस बात की खुशी होती है कि वे खुद को अपनी पोटेंशियल से ज़्यादा काम करवा रहे हैं। भले ही वह म्यूजिक या स्पोर्ट्स हो, खेल या पेंटिंग हो, वे केवल प्रैक्टिस करते हैं। वह जानते हैं कि समय समय पर हार या प्रैक्टिस ही उनकी योग्यता में इम्प्रूवमेंट ला सकती है। ग्रोथ माइंडसेट के लोग cream de la cream, the best of the best से नई चीज़ें सीखते हैं। वे बार बार अपनी तकनीक में सुधार व बदलाव लाते हैं, फिर अपनी गलतियों और कमजोरियों पर काम करते हैं। संबंधों के मामलों में वे लगातार अपने पार्टनर को सीखने और लगातार काम करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। स्पोर्ट्स में वे टीम भावना का ख्याल रखते हैं। वे अपने बिजनेस में अपने एम्प्लॉयज़ को रिस्पेक्ट देते हैं, उनके काम की सराहना करते हैं। कई चीज़ों पर उनके ईमानदार ओपिनियन की मांग करते हैं, भले ही सच कितना कड़वा हो। ग्रोथ माइंडसेट के लोग प्रॉब्लम का सामना करते हैं, उसे एक रुकावट न मानकर एक चैलेंज मानते हैं। वे अपनी इच्छा से खुद को और दुनिया को बेहतर बनाने में लगे रहते हैं। फिक्स्ड माइंडसेट वाले लोग दूसरों से अप्रूवल, वही ग्रोथ माइंडसेट वाले विकास चाहते हैं। क्राइसलर मोटर कंपनी जब गिरने की कगार पर थी, तब कंपनी के सीईओ ली लकौका बने। उनकी कारगर तकनीक और एम्प्लॉयीज को लेकर उनके बेहतर तरीके से कंपनी फिर से जीवित हो उठी, लेकिन इसके बाद उनका बिहेवियर पूरी तरह बदल गया। वो अपनी ख्याति पर ध्यान देने लगे, कंपनी की तरक्की से ज्यादा अपनी इमेज पर ध्यान देने लगे। उनका मेन ऑब्जेक्टिव दूसरों से आदेश लेना हो गया। ली लकौका स्थिर सोच वाले हो गए। वह किसी भी चीज को अच्छा या बुरा क्लासिफाई करने से पहले यह सोचने लगे, लोग उन्हें विनर या लूजर कहेंगे, क्योंकि वह एक विनर बनना चाहते थे। वो खुद को अधिक बुद्धिमान और टैलेंटेड दिखाने लगे।
वह कंपनी का विकास भूल गए। इसकी तुलना अगर लुइस गर्स्टनर, जिन्होंने आईबीएम को बंद होने से बचाया था, तो यह कंपनी जहां सर्विस और टीम वर्क छोड़कर अपनी ऊर्जा फिक्स्ड माइंडसेट वालों से प्रेरित होकर आंतरिक विवाद में लगाई हुई थी। सभी लोग अपने बारे में सोच रहे थे, इसलिए कंपनी कस्टमर की जरूरत को पूरा नहीं कर पा रही थी। लेकिन इसको बदलने के लिए उन्होंने कंपनी की पुरानी सोच को बदला, टीम वर्क को महत्ता दी, एम्प्लॉयीज जो अपने को वर्कर से अच्छी तरह पेश आते हैं उन्हें सम्मानित किया, उनसे बातचीत की संभावनाओं को बढ़ावा दिया, वहीं खुद को एक एम्प्लॉयी की तरह देखना शुरू किया। उन्होंने बहुत कम समय में सभी लोगों के बीच कम्युनिकेशन गैप को खत्म किया। गर्स्टनर के ग्रोथ माइंडसेट ने उन्हें टीम वर्क और विकास नया एनवायरनमेंट बनाने में मदद की। कंपनी का फोकस एक व्यक्ति से ग्रुप पर आ गया। इस कॉन्सेप्ट के चलते आईबीएम ने बहुत तरक्की की। अगर आपको भी audiobook सुनने में मजा आता है तो आपके लिए एक बहुत ही बेस्ट ऐप है, जहां पर आप ढेर सारी audiobook सुन सकते हैं पूरी सीरीज के साथ। तो इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं समरी पर। हमारी मानसिकता बचपन के रोल मॉडल से प्रभावित होती है। वह कौन से फैक्टर्स होते हैं जो ग्रोथ और फिक्स्ड माइंडसेट के बीच अंतर बताते हैं? कौन से फैक्टर्स ये बताते हैं कि एक व्यक्ति अपनी जिंदगी व्यर्थ करेगा या अपने पोटेंशियल का एहसास करेगा? माइंडसेट का विकास जन्म से ही शुरू हो जाता है। नवजात इस दुनिया में ग्रोथ माइंडसेट के साथ आते हैं। वे हर दिन सीखना और पढ़ना चाहते हैं। बच्चों की जिंदगी में अडल्ट एक बड़ा रोल निभाते हैं, जो कि सामान्यतः उसके माता या पिता होते हैं, जो यह डिसाइड करते हैं कि बच्चा फिक्स्ड माइंडसेट अपनाएगा या ग्रोथ माइंडसेट। सरल भाषा में ग्रोथ माइंडसेट वाले पेरेंट्स अपने बच्चों को नया सीखने के लिए इंस्पायर करते हैं, जबकि फिक्स्ड माइंडसेट वाले पेरेंट्स हमेशा अपने बच्चों को जज करते रहते हैं, उन्हें बताते रहते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, क्या अच्छा है और क्या बुरा। बच्चे एक से तीन साल तक वैसा ही बिहेव करते हैं। विकसित मानसिकता वाला बच्चा दूसरे बच्चे की मदद करता है जो रो रहा है। फिक्स्ड माइंडसेट वाले बच्चे इससे चिढ़ जाते हैं। टीचर्स भी बच्चों का माइंडसेट बदलने में बड़ी भूमिका निभाते हैं। बहुत से टीचर्स ऐसा मानते हैं कि बच्चों की परफॉर्मेंस बदली नहीं जा सकती। बुरे स्टूडेंट्स बुरा करेंगे, अच्छे स्टूडेंट्स अच्छा करेंगे। बुरे स्टूडेंट अपना माइंडसेट फिक्स्ड कर लेते हैं, लेकिन अच्छे टीचर्स जिनका यह मानना है कि स्टूडेंट्स कुछ भी सीख सकते हैं, चाहे जो भी सिचुएशन हो, वे हैंडल कर सकते हैं। हमारा माइंडसेट पूरी तरह से जन्मजात नहीं होता। हमारे बचपन के रोल मॉडल के अडॉप्शन से यह बदल सकती है। ग्रोथ माइंडसेट को अपनाकर कोई भी असंभव को संभव कर सकता है। अपने माइंडसेट के विकास के लिए किसी व्यक्ति को अपने आसपास के वातावरण को दोषी नहीं ठहराना चाहिए।
दूसरी मांसपेशियों की तरह दिमाग को भी ट्रेंड किया जा सकता है। अगर आप अपने Mindset का विकास करना चाहते हैं तो खुद एकदम चलकर इसे सीख सकते हैं। दिमाग के विकास पर काम करते हुए हम दूसरों से सपोर्ट ले सकते हैं, अपनी गलतियों के बारे में और उसे विजिबल करने की दिशा में ठोस कदम उठा सकते हैं, जिससे हम अपने टारगेट को पा सके। ये जानना आवश्यक है कि फिक्स्ड Mindset को आसानी से बदला नहीं जा सकता। इसमें कई वर्षों तक संवेदना की मदद से हम फेलियर से बच सकते हैं। अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करते हुए सबके सामने ये एग्जाम्पल रख सकते हैं। सच तो ये है कि फिक्स्ड Mindset को पूरी तरह से तुरंत बदला नहीं जा सकता। किसी विशेष परिस्थिति में जैसे जैसे विकास की प्रक्रिया शुरू होती है तो व्यक्ति की सोच अपने कारणों को खोजते हुए प्रत्येक दिन विकास प्रक्रिया की ओर बढ़ जाता है। Mindset के विकास की प्रक्रिया से किसी भी क्षेत्र में असंभव को संभव किया जा सकता है। इस संबंध में ग्रोथ Mindset आत्मबल की कुंजी है। आज के इस समरी में बस इतना ही। अभी तक आपने इसे सुनकर जो भी सीखा वो पूरी बुक का अंश मात्र है। यदि आप भी अपने Mindset को बदलकर जीवन में तरक्की या वो सब पाना चाहते हैं जो एक सफल इंसान के पास है, तो आपको इस बुक को जरूर पढ़नी चाहिए। अगर आप इस बुक को खरीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के खरीद सकते हैं। आपको समरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए मिलते हैं किसी और मज़ेदार समरी के साथ।